रामपूर की बस हैटडे की व्रक्षपुप पर जल ब्रावी काफी गहरा है और बड़ा हुआ है यहाँ हालकि लशे पर काफी पर भंवा गया चल ब्रावी नई बात नहीं है यह नहीं यहाँ पर पानी इखटः है को सेंड में समने न हैं कि यहां पर न ही है कि यहां वर्षावaking और वहां पर कर्म चारि पर पर काम हैं और बिजाले गडीब लोग हैं वो काम करते हैं तो उसमें उनके लिए बहुत परिशाने का सामय करना पर लाएं और जलबराद भी वाएसे वो लोग जब उसमें निकलते हैं तो उनके पैदों में घाव पड़ गया है जब करमचारी उस यहां की बात हुई तो उनने बताया है कि हमने शिकायती प्रातना पात्र आला देखारियों को मत्री मेरिस्टर और मुखमाद्यतक को हम पहच चुके हैं कई सारों तो पहच रहा हैं लेकिन अभी तक कोई सुनवाई ने हुई हाला कि यहां उनने भी बताया है कि यहां कुछ दिन पहले करन भी आ गया था जिसके रह इसे भी एक फट्रकाजा हुआ कि अगर यह करन अगर दोबारा आया या कोई और वज़ा हुई या आनुहनी घटना घट गई जिसके समिलार कौन होगा तो इस तरह से यहां पर जल भाव बढ़ा भीया है और लोग काफी परशान है और हर वक्त यहां पानी घट्टा है और यहां करन जारी तो परशान है ही आने जाने वाले लोग भी परशान है और इस तरह से यह मामला बहुत कभी रूप ले रहा है आखिर अगर यहां कोई पानी पानी में काम करेंगा तो फिर उसके बाद पानी कैसे निकलेगा यह अपना पी ऐसी बसों के सारे जो पाईों के सारे जो पानी दरदा होता है नहीं यह और पानी किया अबना ने क्या मामला है क्या मामला यह पानी को लेखार तो क्यों मारा राधा करेंट काओ निया रहा है है